Good morning everyone. Let us discuss about unorganised sector. हमने पहले ऑर्गेनाइज सेक्टर के बारे में पढ़ा था कि जितने भी लोग हैं वो ऑर्गेनाइज सेक्टर में ही क्यों जाना चाहते हैं, क्योंकि ऑर्गेनाइज जो सेक्टर था उसमें हमें प्रॉफिट ज़्यादा मिलते हैं, हमें जो सैलरी मिलेगी वो भी टाइम पे मिलेंगी, जो वर्किंग कंडीशंस है वो भी अच्छी मिलेंगी, सेफ ड्रिंकिंग वाटर मिलेगा, सेफ एनवायरनमेंट मिलेगा, साथ ही साथ हमें प्रोविडेंट फंड भी मिलेगा, जो हॉलीडेज़ है वो भी मिलेंगी, हेल्थ फैसिलिटीज़ भी मिलेंगी। अब हम डिस्कस करेंगे अनऑर्गेनाइज सेक्टर के बारे में। जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है वो स्मॉल होता है, छोटा है, वो काफ़ी सारे हिस्सों में बटा हुआ है, बल्कि काफ़ी सारे यूनिट्स में अलग-अलग बटा हुआ है, और जो जिनके ऊपर सरकार का कोई कंट्रोल नहीं होता है, वो कंट्रोल में नहीं है सरकार के। अब जो उसके ऊपर रूल्स और रेगुलेशंस है जो गवर्नमेंट ने बनाए गए हैं, प्राइवेट सेक्टर के लिए बनाए हैं, वो उनको फॉलो नहीं करते हैं। और साथ ही साथ क्या करते हैं वो, जो लो पेड किया जाता है, मतलब कि जो वेजेस दी जाती है, जो सैलरी दी जाती है वो भी कम दी जाती है, वो भी रेगुलर नहीं है, मतलब कि कभी तो, अ, एक महीने के पूरा होने के दस तारीख को दी जाती है, कभी पंद्रह तारीख को, कभी बीस तारीख को, मतलब कि उसमें फिक्स नहीं है कि उनको जो पे मिलेगी वो कब मिलेगी। साथ ही साथ अगर वो ओवर टाइम करता है तो उसके लिए भी पे नहीं किया जाता, अगर वो छुट्टी लेता है तो उसकी भी क्या होगा, सैलरी कट होती है। अगर बीमारी के कारण कि उसने छुट्टी ली है तब भी क्या होगी, उसकी हॉलीडे कटेगी, सैलरी कटेगी ही कटेगी, उसको हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं मिलती है। जो एम्प्लॉयमेंट है उसका सिक्योर नहीं है, उसको कभी भी काम से हटाया जा सकता है विदाउट एनी रीज़न, मतलब कि ना तो उसको रीज़न बताया जाता है, बिना किसी रीज़न के भी हटाया जा सकता है। और इसमें, अ, कई बार क्या होता है, कुछ सीज़न ऐसे होते हैं जिसमें इसमें काम कम होता है, मतलब कि कुछ लोगों को क्या किया जाता है, जब सीज़न की जो पर्टिकुलर सीज़न होगा उसमें वर्क दिया जाएगा और जो बाकी दिन हो गए उसमें वो क्या करते हैं, उनको बोला जाता है कि आपको छुट्टी दे दी गई है। अब ये चाहे किसी को एम्प्लॉयर को पसंद आए या फिर ना आए, वो खाली क्या कह देते हैं कि आपको छुट्टी दे दी जा दे दी गई है और जब ये सीज़न होगा उस टाइम पे आप काम करने के लिए आओगे। और ये होता कि सेक्टर्स में है, ल-, जो एम्प्लॉयमेंट होता है ये स्मॉल जॉब्स के अंदर होता है, लाइक स्ट्रीट और डूइंग रिपेयर, मतलब कि जैसे सड़कें हैं, अब सड़कें बनाने का काम ले लिया किसी ने तो उसमें क्या करेंगे, जब तक वो सड़कें बनेंगी काम मिल रहा है उनको, लेकिन उसके बाद वो काम नहीं मिल रहा है।
रिपेयर वर्क है, मान लो किसी की गाड़ी ख़राब हो गई या कुछ और रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं वो, अगर किसी की चीज़ ख़राब होती है तो अब उनको क्या मिल रहा है, काम मिल रहा है, तो वो खाली क्या करते हैं, वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में क्या है लगे हुए हैं। और सिमिलरली किसके साथ होता है ऐसा, फार्मर्स के साथ में होता है, क्योंकि वो क्या करते हैं, अपना काम खुद ही करते हैं। अब अगर उनको खेतों में काम करवाना, जो लेबर हायर करनी है, जितनी उनको ज़रूरत है वो केवल उतनी ही हायर करते हैं। और जब भी कोई भी हायर करने की सोचता है वो क्या चाहता है कि सामने वाले को वेजेस क्या देनी पड़े, कम देनी पड़े, और काम क्या किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लिया जाए, कि वो सामने वाला जो पर्सन है, लेबर है, वो ज़्यादा से ज़्यादा काम करे। Our next topic, how to protect workers in the unorganised sector. बल्कि अब जो ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, इसमें जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनको कैसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है। अब इसमें हम प्रोटेक्ट तो कर सकते हैं, इसमें जो एम्प्लॉयमेंट जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो क्या होती जा रही है, मतलब कि धीमी गति से वो स्लोली स्लोली क्या होती है, इंक्रीज़ होती है। अब इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, एक स्ट्रैटेजी बना सकते हैं जिसके अंदर क्या किया जाएगा, स्ट्रैटेजी में evade taxes and refuse to follow laws that protect labourers. इसमें हम क्या करेंगे, गवर्नमेंट क्या करेगी, थोड़ा सा इंटरफेयर करेगी मामलों में। वो क्या बोलेगी कि जो उनको उनसे टैक्सेस लिए जा रहे हैं उनसे साथ ही साथ वो क्या करेगी, प्रोटेक्ट करेगी लेबरर को। वो ये कहेगी कि आप थोड़ा सा उसमें से टैक्स के रूप में उनकी सैलरी में से काट सकते हो, और बदले में जब उनको फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है, हेल्थ फैसिलिटी की ज़रूरत है, तो आप उनको वो प्रोवाइड करवा सकते हो। लेकिन इसका रिज़ल्ट क्या आया, उनको बहुत ही कम काम मिलता है, बल्कि जो सैलरी है वो बहुत कम मिलती है, बल्कि उनको जो मजदूरी जो गवर्नमेंट ने वेजेस तय कर रखी है पहले से ही, वो उनको उतनी नहीं मिलती। जो उनकी आय होती है वो भी क्या है, कम भी होती है और वो रेगुलर भी नहीं होती है, उनकी जॉब भी सिक्योर नहीं होती है और उनको अदर बेनिफिट भी नहीं मिलते हैं। तो अब ये सिंस 1990 में क्या देखा गया कि जो संगठित क्षेत्र है हमारा, जो ऑर्गेनाइज सेक्टर है, उसमें जो बहुत अधिक श्रमिक है अपना जो रोजगार है ना खो रहे हैं, लॉस मतलब कि जो अपनी जॉब को वो छोड़ रहे हैं, खोते जा रहे हैं ऑर्गेनाइज सेक्टर में। वो किसकी तरफ क्यों छोड़ते जा रहे हैं, क्योंकि वो फोर्स हो रहे हैं अपनी जॉब को छोड़ने के लिए। मतलब कि उसके पास अपॉर्चुनिटीज़ है, फॉर्म फिल करना है, उसके लिए पैसे लगेंगे, लेकिन उसके पास फॉर्म फिल करने के लिए पैसे है ही नहीं। उसके पास नॉलेज है, स्किल है, एजुकेशन है, लेकिन उसको आगे वो कैसे दिखाए? अब उसको गवर्नमेंट सेक्टर में जाना, जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में जाना है, तो उसके लिए क्या वो पूरा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, जिसकी वजह से, लेकिन उसको वो प्रोसीजर फॉलो करने के लिए ही उसके पास पैसे नहीं है। इसके लिए वो कहाँ पे चले जाते हैं? अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ही, जो कम वेजेस पे काम करने के लिए वो तैयार हो जाते हैं। अब इसके लिए क्या करना होगा, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है इसमें हमें मोर एम्प्लॉयमेंट की बजाय, बल्कि मोर एम्प्लॉयमेंट तो बढ़ाना ही होगा, बल्कि जो वर्कर्स है उनको भी सपोर्ट देना होगा, उनकी भी मदद करनी होगी अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर। अब इसके लिए जो पर्सन क्या है, लाचार है, वल्नरेबल पीपल है, मतलब कि जिनको ज़रूरत है प्रोटेक्शन की। अब जैसे देखा जाता है जो रूरल एरियाज़ होते हैं, वो रूरल एरियाज़ में उसमें क्या करते हैं, वो भी क्या है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, क्योंकि जितने लोगों की ज़रूरत है उससे ज़रूरत से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, और ये जो कार्य है उनका बटा बटा हुआ है, लेकिन वो पता ही नहीं किस हिसाब से बटा हुआ है। और जो लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबरर है, जो दूसरों की भूमि पर काम कर रहे हैं, या फिर स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स है जिनके पास थोड़ी बहुत ज़मीनें हैं, या फिर ये शेयर क्रॉपर्स जो क्या करते हैं, फसल की बटाई करते हैं, मतलब कि जैसे बुनकर होते हैं ना हमारे बुनकर, लुहार, बढ़ई, सुनार, ये इनको हम शेयर को क्रॉपर बोलते हैं, जो जैसे हमारे लिए एक्टिविटीज़ करते हैं अलग अलग। ये सारे के सारे क्या है, अनऑर्गेनाइज्ड है। देखा गया होगा कि जैसे हमारे उसमें जो माइनिंग के थ्रू क्या निकाला जाता है, मिनरल्स निकाले जा रहे हैं। अब जो मिनरल्स निकाले जा रहे हैं उसके अंदर जो काम करवाया जा रहा है, बच्चों से भी काम करवाया जा रहा है, जो लोगों से काम करवाया जा रहा है, उसकी जो वेजेस है कम दे दी जा रही है। और वहाँ पे देखा होगा कि जो हमें एनवायरनमेंट कंडीशंस मिल रही है वो भी क्या है, बेटर नहीं है, क्योंकि अगर उसके अंदर ब्लास्ट किया जाता है, क्योंकि जब बार बार हमारी शरीर ना, नाक के थ्रू हमारी बॉडी के अंदर जब लो जो कोयला निकाल रहे हैं, आयरन निकाल रहे हैं, जब जाता जाएगा तो हमें सांस की बीमारियां तक हो जाती है। तो इसके लिए हम इन सेक्टर हमें इन सेक्टर्स को क्या करने की ज़रूरत है, ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत है। जो 80 परसेंट फैमिली है हमारे रूरल एरियाज़ में, वो क्या कर रही है, या तो वो स्मॉल लैंड के ऊपर काम कर रही है, या फिर जो मार्जिनल कैटेगरीज में आते हैं, मतलब कि छोटे छोटे किसान हैं, वो क्या करते हैं, अपने ही इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करते हैं, ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट है जो उनको खेती करने के। अब हम उसमें कैसे चेंजेस ला सकते हैं? हम किसानों को क्या कर सकते हैं, टाइम पे डिलीवरी कर सकते हैं अच्छे सीड्स की, उनको एग्रीकल्चरल इम्प्रूवमेंट इनपुट्स प्रोवाइड करवा सकते हैं, उनको क्रेडिट उधार दे सकते हैं, साथ ही साथ जो प्रोडक्शन निकल के आएगा उसके स्टोरेज की फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करवा सकते हैं और साथ ही साथ उनको मार्केट भी अवेलेबल करवा सकते हैं। अब ये तो हमारा रूरल एरियाज़ में, लेकिन अर्बन एरियाज़ में है वहाँ भी जो क्या है अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, जो उसमें कौन होएँगे, वर्कर्स आएँगे। अब इसमें जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ है वो क्या चाहेगी, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ है वो वर्कर्स तो चाहेगी, लेकिन वो क्या, क्योंकि स्मॉल है, छोटे हैं, लेकिन उसके लिए वो क्या चाहती है, सरकार भी उनकी हेल्प करे और साथ के साथ जो वेजेस है उनको कम पे करनी पड़े, तो वो सरकार से मदद चाहती है ताकि वो क्या कर सके, अपनी इंडस्ट्री को आगे बढ़ा सके। जो कैजुअल वर्कर्स है कंस्ट्रक्शन के काम में लगे हुए हैं, जो बिल्डिंग बनाने वाले हैं, सिर पर ये बोझा ढोने वाले हैं, जो आ, हमारे बुनकर है जो कपड़ा बुनने वाले हैं, ये सारे के सारे किस में लगे हुए हैं, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में लगे हुए हैं। अब जो गारमेंट मेकर्स है, रैग पिकर्स है, मतलब कि कबाड़ उठाने वाले हैं, ये सारे के सारे क्या है, स्मॉल इंडस्ट्रीज़ में लगे हुए हैं। अब जो स्मॉल इंडस्ट्रीज़ के अंदर जो प्रोडक्शन निकल के आ रहा है, हमें उसकी क्या करने की ज़रूरत है, आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, लोगों को अवेयर करने की ज़रूरत है ताकि वो क्या कर सके, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को क्रिएट कर सके। जो कैजुअल वर्कर्स है हमारे, जो रूरल और अर्बन एरियाज़ में, अब उनकी क्या ज़रूरत है, हमें उनकी प्रोटेक्शन करने की क्या है ज़रूरत है। और जो ये प्रोटेक्शन है ये किसके थ्रू हो सकती है, गवर्नमेंट की हेल्प के थ्रू ही हो सकती है। अब कई बार देखा होगा मेजोरिटी होती है वर्कर्स की, वो वर्कर्स क्या करते हैं, अपनी मेजोरिटी बना लेते हैं, जैसे schedule caste, tribes, backward communities, और ये सारे के सारे लगे तो हुए अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर है, लेकिन कई बार ये काम करने वो बर्डन डालते हैं। वो क्या चाहते हैं, हमारी वेजेस बढ़ाई जानी चाहिए कि हम वर्क नहीं करेंगे, हमें ये चाहिए, अलग अलग से वो डिमांड रखते हैं, जिसकी वजह से कई बार क्या करता है, जो आम पब्लिक है उसको इसका नुकसान उठाना पड़ता है। अब वो इनकी, क्योंकि ये किस वजह से हो रहा है, क्योंकि उनको इरेगुलर इनकम मिल रही है, जो वेजेस है वो भी कम मिल रही है, जो सोशल फैसिलिटीज़ है साथ के साथ उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन भी किया जाता है, सोशल डिस्क्रिमिनेशन। अब इसके लिए हमें गवर्नमेंट के प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, हमें सपोर्ट करना पड़ेगा गवर्नमेंट को अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर, ताकि वो लोगों को भी बताना होगा कि जब तक हम लोगों को फैसिलिटीज़ नहीं देंगे हर एक तरह की, लोग हमारे लिए काम नहीं करेंगे। और ये ज़रूरी भी है हमारी इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट के लिए।
अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा sectors in term of ownership. अब हमने सेक्टर्स को बांट रखा है कि पब्लिक सेक्टर कौन से हैं, बल्कि सार्वजनिक जिस पे गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है, और प्राइवेट सेक्टर कौन कौन से हैं। अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये पब्लिक सेक्टर है या फिर सर्विस सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर है। अब जो पब्लिक सेक्टर के अंदर क्या होता है कि जितनी भी हमारे पास एसेट्स हैं, मतलब कि संपत्तियाँ हैं, वो सारी की सारी कौन प्रोवाइड करता है? गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है। गवर्नमेंट ही उसका ओनर होती है, मालिक कौन होता है? गवर्नमेंट ही होता है, और वो हमें इस तरह की सारी की सारी जो सर्विसेज है प्रोवाइड करती है। लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर है उसकी ओनरशिप, जो एसेट है, जो संपत्तियाँ हैं, उसके ऊपर या तो एक इंडिविजुअल का हक होगा या फिर एक ग्रुप होगा पीपल का, वो क्या करता है, कंट्रोल करता है कि इन कंपनी को। जैसे रेलवेज़ है, पोस्ट ऑफिस है, ये क्या है, हमारे पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज़ है। ये कौन कौन सी है? काफ़ी सारी है हमारी। जो हरियाणा रोडवेज़ है, ये क्या है, पब्लिक सेक्टर हमारी फैसिलिटीज़ है। रेलवे है, पोस्ट ऑफिस है, बैंक है, इंश्योरेंस है, जैसे एलआईसी हो गया, ये सारी की सारी क्या है हमारी पब्लिक सेक्टर फैसिलिटीज़ हैं। जैसे Tata iron steel company limited, TISCO, Reliance industries, ये क्या है, इंडिविजुअल, ये हमारी प्राइवेट कंपनियां हैं। ये किसके अंडर में है, एक पर्टिकुलर पर्सन के अंडर में है। ये आप एग्जांपल अपनी तरफ से भी उठा सकते हो, आप अपने आसपास भी देखते हो कि कौन सी हमारी गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ हैं और कौन सी हमारी पब्लिक सेक्टर है। अब साथ के साथ हमारा क्या है, जो पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज़ है, जो पब्लिक सरकार है, उसका सरकार का जो मोटिव होता है कि जो ये फैसिलिटीज़ है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिले, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट हो। लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर की जो हमारी कंपनियां होती है, उनका मेन मोटिव क्या होता है, पैस प्रॉफिट कमाना होता है। वो क्या चाहती है कि वो क्या करे, मतलब कि उनको वेजेस भी कम देनी पड़े और ज़्यादा से ज़्यादा क्या मिले उनको, प्रॉफिट अर्न मिले। लेकिन हमारे जो पब्लिक सेक्टर की फैसिलिटीज़ होती है, उनका जो मेन मोटिव होता है वो पब्लिक की को बेनिफिट देना है, ना कि मनी को इकट्ठा करना। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती है हमारे लिए जो सोसाइटी के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। अब क्या करते हैं, जो प्राइवेट सेक्टर है उनको अवेलेबल नहीं करवाते, बल्कि वो महंगे रेटों पे अवेलेबल करवाते हैं। तो इसलिए इसमें गवर्नमेंट की क्या जिम्मेदारी बनती है कि गवर्नमेंट को उन चीज़ों पे खर्च करना चाहिए जो हमारे लिए ज़रूरी है। जैसे एजुकेशन है, उसको गवर्नमेंट को इंस्टीट्यूशंस खोलने चाहिए। मान लीजिए कोई डॉक्टर बनना चाहता है, एक तो वो प्राइवेट जो इंस्टीट्यूशन में आगे की जो अपनी ट्रेनिंग लेगा वो तो वो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में करेगा तो उसको क्या होगा, ज़्यादा पैसे भरने पड़ेंगे। लेकिन अगर गवर्नमेंट इस तरह की सर्विस प्रोवाइड कर रही है तो वो क्या करेगा, वहाँ पे अच्छी तरह से जो गरीब परिवार का है, अगर डॉक्टर बनना चाहता है वो वहाँ पे क्या ले सकता है, ट्रेनिंग ले सकता है। मतलब कि स्कूल हो गए, इस तरह की कुछ फैसिलिटीज़ क्या करनी चाहिए गवर्नमेंट को, अपने हाथ में रखनी चाहिए। क्योंकि जो पब्लिक सेक्टर का क्या होता है, जो मेन मोटिव होता है पब्लिक सेक्टर का, वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करना होता है। अब वो चीज़ें हमें उपलब्ध तो करवाते हैं, मतलब कि हमें अवेलेबल तो करवा रही है वो फैसिलिटीज़ को, लेकिन वो हमें काफ़ी क्या लेते हैं, कीमतें काफ़ी उनकी हाई होती हैं। जैसे सड़कें, पुल, रेलवे, सी पोर्ट्स हो गया, ब्रिज हो गया, हार्बर्स हो गया, जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी। अब ये क्या कर रही है, प्रोवाइड तो करवा रही है, लेकिन इनकी क्या करते हैं वो कीमत है जो वो काफ़ी ज़्यादा लेते हैं। तो गवर्नमेंट को क्या कर लेना चाहिए, इन जो फैसिलिटीज़ को अपने कंट्रोल में ले लेना चाहिए और जो उनके लिए क्या करती है वो स्पेंड करती है। और गवर्नमेंट ये करती भी है, लेना नहीं चाहिए, बल्कि गवर्नमेंट ने इन्होंने क्या कर रखा है, गवर्नमेंट ने अपने कंट्रोल में ले रखा है ताकि वो इंश्योर कर सके कि जो ये फैसिलिटीज़ है सभी लोगों तक अवेलेबल हो सके। कुछ और एक्टिविटीज़ हैं जिसमें गवर्नमेंट सपोर्ट कर सकती है। कैसे, मान लीजिए जो प्राइवेट सेक्टर है वो कंटिन्यू नहीं कर सकते प्रोडक्शन को, बिजनेस मान लो कि वो उसको लॉस होता जा रहा है या फिर वो बंद करना चाहता है, तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, उसको एनकरेज करने की बजाय क्या करती है, उसको टेक ओवर कर लेती है, वो अपने कंट्रोल में ले लेती है। जैसे वो क्या करेगी, सेलिंग, वो उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट करती है एक टाइप का, वो कर उसको क्या बोलेगी, selling electricity at the cost of generation may push up the cost of production of goods in many industries. कई बार जो प्रोडक्शन होती है हमारी बिजली की, उसकी सेल से ज़्यादा क्या होती है, उद्योगों में वस्तुओं की उत्पादन लागत में जो वस्तुओं की जो प्रोडक्शन कॉस्ट है उसमें ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो जिसकी वजह से क्या होती है, जो स्मॉल स्केल यूनिट्स है वो बंद हो जाती है। तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, उसके लिए स्टेप उठा सकती है कि वो क्या करेगी, उनको प्रोड्यूस करेगी और सप्लाई करेगी इलेक्ट्रिसिटी को at the rate which these industries can afford, बल्कि ताकि वो इंडस्ट्रीज़ क्या कर सके, अफोर्ड कर सके, और जो गवर्नमेंट भी क्या कर सके, बियर कर सके कि जो वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रही है तो उसकी कॉस्ट पूरी हो सके।
साथ ही साथ गवर्नमेंट कैसे हेल्प कर सकती है? वो किसानों से गेहूँ और चावल खरीदती है, उसको क्या करती है, वो गोदामों के अंदर स्टोर करके रखती है, गोडाउन्स के अंदर। अब वो क्या करेगी, जो राशन शॉप है उसको वो कंज्यूमर को प्रोवाइड करवाएगी और साथ ही साथ कैसे प्रोवाइड करवाती है वो, कम दामों पर। इसके बारे में हम फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड के बारे में पढ़ चुके हैं। अब जो पीडीएस सिस्टम था हमारा 9th class में कि वो कैसे वर्क करता है। अब उसके लिए किसानों, इसके तरह से वो किसान ने क्या कर रही है, जो गवर्नमेंट है वो किसानों को भी हेल्प कर रही है और कंज्यूमर्स की भी हेल्प कर रही है। अब कुछ ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती है जो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है सरकार की, बल्कि वो उसको अपने हाथों में ही लेना चाहिए। वो ऐसी शिक्षा प्रोवाइड करवानी चाहिए ताकि वो सभी के, सभी लोग लिटरेट हो सके, क्योंकि जो लिटरेट पीपल है वही हमारी कंट्री का क्या है, फ्यूचर है। अब और साथ के साथ वो हेल्थ फैसिलिटीज़ भी क्या करती है, प्रोवाइड करवाती है, क्योंकि अगर हम हेल्दी ही नहीं रहेंगे तो हमारा जो मेंटली और फिज़िकली है, हम हेल्दी नहीं हैं तो हम कोई भी काम नहीं कर सकते, हम एसेट नहीं बन सकते हम कंट्री के लिए, बल्कि हम एक लाइबिलिटी हैं, मतलब कि दायित्व है हम, मतलब कि दायित्व बन जाते हैं कि उनको हमारी देखभाल करनी पड़ेगी और हम कंट्री के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहे। और साथ के साथ गवर्नमेंट को ऐसे स्कूल चलाने चाहिए जिसके अंदर क्वालिटी एजुकेशन मिले, ताकि जो बच्चे हैं उनकी स्किल इम्प्रूवमेंट हो। साथ ही साथ ये ड्यूटी बनती है गवर्नमेंट की, जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, जो प्राइमरी एजुकेशन है, वो सबको मिले, हर एक बच्चे को मिले। और साथ ही साथ जो चिल्ड्रन है, कुछ बच्चे क्या होते हैं, कुपोषण का शिकार हो जाते हैं, माल नरिश्ड। अब उनको क्या करती है, और ये लगभग क्या है, वन, वन फोर्थ है जो क्रिटिकली इल हो जाते हैं, जिसे हमने शिशु मृत्यु दर जो केरल में क्या है सबसे कम है, और जो उड़ीसा हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश, इनमें क्या है, ज़्यादा है। तो इसके लिए गवर्नमेंट क्या कर सकती है, हमारी ह्यूमन डेवलपमेंट कर सकती है, उनको सेफ ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करवाया जाए, हाउसिंग फैसिलिटीज़ दी जाए, जो पुअर है उनको फूड और न्यूट्रिशन दिया जाए। और सरकार साथ ही साथ क्या करती है, इसके लिए बजट भी बनाती है सरकार, ताकि जो वो पॉवर्टी लाइन हमने 9th class में पढ़ा था, पॉवर्टी लाइन का एस्टिमेट करती है कि कितने लोग पॉवर्टी लाइन से नीचे आते हैं, उनके लिए वो फूड की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवा सकती है। और जिन एरियाज़ के अंदर इस तरह की प्रॉब्लम है वहाँ पे क्या कर सकती है, ये हेल्थ सेंटर्स खोल सकती है, उनको पीडीएस सिस्टम, और साथ के साथ इसमें पब्लिक की भी क्या बनती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। जब सरकार हमें पीडीएस प्रोवाइड करवा रही है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जैसे बफर स्टॉक हो गया, मतलब कि उसके अंदर वो पीडीएस के अंदर क्या करती है गवर्नमेंट, किसानों से अनाज खरीद के रख लेती है, जिसमें से फिर वो क्या करेगी उसको आगे वो राशन शॉप के थ्रू बेचती है, मतलब कि लोगों को प्रोवाइड करवाती है। तो इसके लिए कई बार क्या होते हैं, जो बीच के डीलर होते हैं, जो इनको कंट्रीब्यूट करते हैं, आगे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, वो क्या करते हैं, जो गवर्नमेंट से अनाज मिला हुआ है अच्छी क्वालिटी का वो रख लेते हैं, लेकिन वो पब्लिक को पब्लिक को घटिया क्वालिटी का माल डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो इसमें हमारी जो पीडीएस तब अच्छी तरह से काम करेगा जब लोग अवेयर होंगे, वो ध्यान देंगे कि हमारा जो लोग हैं उनको सही से जो फैसिलिटीज़ जो गवर्नमेंट दे रही है उनको वो डायरेक्ट लोगों तक पहुंचाई जाए, ना कि उसमें जो डीलर है उसके अंदर कोई धांधलेबाजी ना करे। ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है।